सरोकार तक कई दिगज वोट डाल चुके हैं वहीं योगी सरकार के कई मंत्रियों ने भी वोट डाला चौथे चरण में जिन दिगजों के किस्मत दाव पर लगी है उन्होंने अपनी अपनी जीत के दाव़ किये है सभी चुराजनात ने जीत का दाव़ किया जो कि मायावती ने समाजवादी पार्टी पर तीखा हमला बोला मायावती ने कहा कि स्वी के राज में दलीतों पर अत्याचार हुए हैं और जबार मुसल्मान भी बिस्पी के साथ है उत्तरप्रदेश में चौथे चरण का चिनाव चल रहा है और कई जिलों की वोटर लिस्ट से नाम गायब होने की शिकायते मिल रही है लगनाव में मशूर शायर मुनवर राणा का नाम भी वोटर लिस्ट से गायब है नाम ना होने पर नारास की जताते हुए शायर मुनवर राणा ने कहा कि जब हुकूमत खुद वोट देने का मौका नहीं दे रही है तो दुख किस बात का इस दौरान मुनवर राडा ने कहा कि पिशली बार मेरा वोट था मैं इल्जाम नहीं लगाऊंगा कि मेरा वोट जान बूच कर काट दिया लेकिन मेरा वोट ना आने से अंदाजा लगाए जा सकता है कि ये सुशासन नहीं कुशासन है बद इंतजामी की वज़ह से हमारा पर्चवा हमारे पास नहीं आया है और हम वोट नहीं डाल सके दिली के मुख्य मंत्री और आमाद्मी पार्टी के रास्ट्र सेयोचा करविन केज्रिवाल आज रुधाली विधान सभा के रुधाली बाजार में एक विशाल जन सभा को सम्बोधित करने पहुँचे थे रुधाली विदान सभा सेया मादभी पार्टी के प्रत्याशी अड़्दमा स्टेट अपूर्व विधायक आदित विक्रम के पुत्रों और युवराज पुष्करादित त्यसिंग के समर्थर में केजरिवाल ने लोगों से अधिक से अधिक वोट करने के अपील की आगे समोधन में दिली सीम केजरिवाल ने विपक्ष पर जिमकर हमला बोला और कहा कि उन्हें पीयप मोधिया मिच्शा और योगी जिस सहित पूरी बीजेपिया आतंगवादी कहती है तो वो आतंगवादी है रश्टचारियों के लिए केजरिवाल आतंगवादी है पूर्व विधायक आदित विक्रम सिंग और तमाम आप पार्टी के नेता मौजूद रहें। इसने उसका अतनकवादी केढ़िया, कत्या स्प्सेड़ क्या पांट को सब्सक्रांख का में पताते हैं। में भी पंजाब से आ रहा हूं। आप नोगों को खुश ख़बरी दें। पंजाब में आमादोंटाव्नीपारिटी के सब्सक्रार मनने जा रही है। आज यूपी के चौथे चरण के मतदान चल रहे हैं सभी राजनीतिक दल अब पाचवे चरण की तैयारियों में जुटकाए हैं और अपने विरोधियों पर हमला कर रहे हैं इसी कड़ी में रास्ट्रे लोक दल के अध्यक्ष जैनत चौधरी ने बीजेपी और प्रधान मंतरी नरींद्र मोदी पर निशाना साधा उन्होंने राज सरकार के कामों पर भी सवाल उठाया जैनत चौधरी ने ट्वीट करते हुए पीम नरींद्र मोदी पर निशाना साध सुभा साथ बजे वोटिंग शुरू होते ही बीएसपी की सुप्रीमो मायावती घर से निकली और लखनों में अपना वोट डाला वोट देने के बाद मायावती ने कहा के मुसलमान समाजवादी पार्टी से खुश नहीं है वो उन्हें वोट नहीं देंगे यूपी के लोगों ने वोट देने से पहले ही सपा को नकार दिया है क्योंकि सपा को वोट देने का मतलब गुंडा राज माफिया राज है सपा सरकार में हुए दंगे सपा नेताओं के चेहरे बता रहे हैं कि वो सत्ता में नहीं आ रहे है पतेपुर में चौथे चरड के मतदान के प्रक्रिया सुभा साथ वज़े से शुरू हो गई थी छे विधान सबासीचों के लिए 80 प्रत्याश्यों के नाम भरे गए है बूधो पर लंबी कतारों के साथ चुनाव आयोग ने गाइडलाइन्स जारी कर दी है चुनाव आयोग ने दिव्यांगों के लिए मतदान बूतों पर वीलचेर की विवस्ता करने की बात कही थी लेकिन विकास खंड खजुआ मुख्याले में वीलचेर की सुविधा उपलब्धन नहीं कराई गई प्राइम टीवी के समधाता ने मतदान करने के बाद लोगों की प्रक्रिया जाननी चाही तो लोगों ने अपनी प्रक्रिया को वेबाकीर के साथ प्राइम टीवी के साथ साजा किया है आप भी सुनिए किसको जिताने का या जीतने का किसको जिताने का या जीतने का किसको जिताने का यह नहीं बता हूँ किसी को मैं जो बता हूँ कोई कोई उद्देश तो रहा होगा ना जो है तो आपको दस्तारी को प्रमाण मिल जाए का क्यों को परेशान है बहुत अपने आपको अच्छा म जानावाद बिधान सभाके एक बूत पर खड़े हुए है जहां पर मद्दान पूरी तरीके से चालू हो चुका है साथ बजे से मद्दाग की प्रक्टिया चालू हो चुकी है मद्दान प्रक्टिया चलने के बाद हम उपने कैमरा मैंन से कहेंगे को साथ बूत में जो भीड दिख रही है वो एक ऐसा लगता है कि जो लोक तंदर का महापर वसुरुआत हुई है आज चौत केमरा मैंन से भी कहेंगे की पोलिस प्रशाशन की जो यहां ब्र रिषा चाख चौवण मेंघर के जाए वहां होगा उसके लिए हैं फिलचेर की ब्यूस्था की जाएगी और फिल्चेर की ब्यूस्ता यहां तो फिल्कुल भी नहीं साफ नजर आरही पर हाँ इतना जरूर है कि जो दिब्यांग के साथ में जो उसका परिजन आ रहा है मद्दान करवाने के लिए वो दिब्यांग को अपने साथ ले जा करके बोट डलवा करके फिर वापस लेके जा रहा है यह जरूर कहिने कहिए ऐसी प्रशासन की नाकामी सामने आ रही है जहां पर कि खुले आम दाता जाएगा वो मद्दान करने के लिए जो है मास्क लागा कर ही जाएगा इसके बगार कोई इंट्री नहीं होगी कैमरामेन आलोक के शाथ अमर दीब्तर पार्ठी प्राइम टीबी फाते पुर गोरकपुर में भारती जंता पार्ठी के रास्ट रद्यक्ष जेपी नड अंदर पहुँचे एक विकलांग बीजेपी कारेकरता ने उनका पैर चूना चाहा उन्होंने जुक कर उस विकलांग कारेकरता का पैर चुआ प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान उन्होंने सपा पर जमकर निशानस साथ दे वे कहा कि आतंकियों को पना देने और आतंकिय के पिता को घर बुलाने खाना खिलाने वाले अखलेश यूपी की जनता को जवाब दे 31 दिसंबर 2007 और 1 जनवरी 2008 की रात और सुबब CRPF के कैम्प पर रामपुर में AK-56 से अटैक हुआ इस अटैक में साथ जवान मारें गए साथ परिवार विद्वा हो गए परिविद्वा हो गए परिवार के बच्चे अनाथ हो गए STF UP और NIA में नेपाल और भारत के बार्डर के बार्डर को पकड़ा जिसका नाम था शाहबुद्दीन ये शाहबुद्दीन लस्कर-े-तौइबा का भारत का कमांडर जिस्टा बिहार करें लेगा अकिलेश जी ने यही 26-12-2012 इनको भी मापी दी और ये केस बिट्रौ किया इलाबाद हाइकोट ने फिल से कहा कि या बिट्रौ नहीं कर सकते हो पूश्टा चुई शाहबुद्दीन से साथ लोग पकड़े गए चार को सजाय मौत हुई और तीन को अजीवन खारवास हुई मैं आपके सामने अखिलेजी से पूश्टा हूँ कि आप प्रदेश के मुक्य मंत्री होते हुए आपने अतलपादियों की रक्षा की और स्वमिरान की खजियर हो रही गाजियबाद में नगर निगम ने वसुन्दरा सेक्टर पंधरा में सडक की किनारी ग्रीन बेल्ट से अतिक्रमण हटाया महीं अतिक्रमण हटाने को लेकर रेहडी पठ्री वालों ने विरोध चताया जिसके बाद नगर निगम के कर्मिचारिव ने रेड़ी पट्री वालों के साथ मार पीट की जिसमें रेड़ी पट्री वालों का अरोब है कि नगर निगम का सुपरवाइजर उन्ही धमकाता है महीं जोनल प्रभारी सरिता सिंग मौके पर मौझूद थी रेड़ी पट्री वालों का कहना है कि उनको रजिस्टर्ड दुकानों के लिए बोला ज़ा रहा है सर एक वीडियो वायनल हुआ है जिसमें कुछ दुकान दोरों के साथ कुछ समान का उनका आरोब है फेंका फैकी हुई है उसको लेकर इंद्रापुर्म थाने में कुछ लोगों ने तहरी दिये नगर निगम के करम चारी खिलाव क्या मामला आते हैं और यह मैसेज देने के हम लोग कोशिश करते हैं कि जो आप वर आट़ बी करते हैं जगह पर ही नहीं करते हैं कि लिए हमारी प्रीदाबाद से हैं जहां पर परवतिय कालोनी में लगे मुबाई ज़ावर के विरोध में इस्थान ये लोगों ने अपना विरोध दर्ज कराया टावर वाले इस्थान के पास में ही बच्चों का स्कूल है लोगों का आरोब है कि इस टावर के लगने से लोगों को बीमारियों का खत्रा बढ़ जाएगा तो मुवाल टावर है इंटरनेट की ज़रूप स्बको भूति है पर इस बीडिन को छोड़के इस बीडिंग में आ गए हैं अब यहां से कहते हैं तो यह देखा तो यह देख रहे हैं कि टावल लगा रहे हैं गली मोहला विरोध में हैं और कोई दूरी भी नहीं है कोई वह साब मना कर रहे हैं खिरोध कर ने का तो उन्होंने बोला कि जिम खोलेंगे ओपर और अचानत से नीचे यहां पुदाई हो गई है लोगों ने का तो उन्हों ने का कि हम तो ऐसी लगवाएंगे, हमने DC से पर्मिशन ले रखे, आप बताएगे, इतनी हाई रेडियेशन का है, साथ में कॉन्वेंट स्कूल है, कितनी प्रॉब्लम सेस करनी पढ़ेंगी, देखे, दिक्कते तो बढ़ेंगी, फिजिकल, मेंटल जहां पर दिब्यापुर्थाना छेत्र के खजुबेया में चाचा ने भतीजे का खून कर दिया, दरसल भतीजे ने 100 रुपय उधार नहीं दिये थे, जिसकी वज़े से भतीजे पर चाचा ने चाकु से वार करते उसको मौत के गाट उतार दिया, पुलिस ने मुरतक के भा अरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है, गायल को जिला अस्पताल पहुचाया गया है, जहां उसकी मौत हो गई और क्या उद्धिक कर दे गया है, चुछ नहीं परानी कोई रिंजिस थिक या, जिने बात क्या थिए लवक्तिक कुछ नहीं बात ऐसी सुवेरे कुछ बाद होगी तो एंगे सव दो ले लियो हुए उन्जे दे देंगे थोड़ी दे बात तो ले जो ले लिए तो इनोंहों उत्तरप्रदेशी खबरों में फिल्हाल इता ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार अबे खेखते रहे हैं प्राइम टाहस सरो के लिए हैं प्रीवी ओंसे वार के लिए हैं नाया ही हैं